दोस्तों Cricket Line Guru channel के प्री मैच एनालिसिस सेगमेंट में आप सभी का स्वागत है, जहां आज हम कवर कर रहे हैं बिग बैश लीग का 14th मैच। दोस्तों ये मैच होगा खुलना टाइगर्स और फॉर्च्यून बारिशल्स के बीच, जहां पर अभी तक दोनों टीम्स के हालात कुछ खास तो नजर नहीं आ रहे हैं। खुलना टाइगर्स और बारिशल मात्र दो मैच पहले एक दूसरे से भिड़े थे, जहां बारिशल ने 17 रन से मैच अपने नाम किया था। अब दोस्तों अभी हाल फिलहाल करंट पोजीशन की बात करी जाए तो दोनों टीम्स ने चार चार मैचेस खेले हैं, दो मैचेस जीते हैं खुलना टाइगर्स ने तो दो मैचेस जीते हैं फॉर्च्यून बारिशल ने। पॉइंट्स भी दोनों टीम्स के सिमिलर हैं, लेकिन डिफरेंस है तो नेट रन रेट में, जहां minus zero point two six zero का नेट रन रेट है खुलना टाइगर्स का, तो वहीं minus zero point six eight eight का नेट रन रेट है फॉर्च्यून बारिशल का। दोस्तों ओवरऑल देखा जाए तो दोनों ही टीम्स में कई सारी खामियां नजर आती हैं और ऐसे में कौन सी टीम मैच जीत सकती है ये देखना बेहद दिलचस्प होगा। अब जहां तक बात है पिच रिपोर्ट की, तो भाई जहूर अहमद चौधरी स्टेडियम में ये मैच होगा। चार मैचेस ऑलरेडी हो चुके हैं, दो मैचेस फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम जीती है तो दो मैचेस सेकंड बैटिंग करने वाली टीम भी जीत चुकी है। हाईएस्ट स्कोर चट्टोग्राम चैलेंजर्स का रहा है 202 रन और लोएस्ट स्कोर रहा है टाइगर्स का 124 रन। टोटल विकेट्स की जहां तक बात है तो भाई 47 विकेट्स लिए गए हैं चार मैचेस में, 25 विकेट्स टाइगर्स ने लिए हैं तो वहीं बारिशल के खाते में आए हैं 31 विकेट्स। तो दोस्तों ओवरऑल हाल फिलहाल तो बारिशल ज्यादा बेहतर नजर आती दिखाई दे रही है। ये तो हुई इधर उधर की बातें दोस्तों। चलिए फोकस करते हैं टीम्स पर और नजर डालते हैं पोटेंशियल प्लेयर्स पर, यानी कि वो Key Players जो कि इस मैच में अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। भाई खुलना टाइगर्स की तरफ से दोस्तों अगर बात करी जाए बॉलर्स की तो फरहाद रजा ने चार मैचेस में चार विकेट निकाले हैं 7.46 की इकोनॉमी के साथ। He is the great bowler और इनसे उम्मीद होगी कि इस अपकमिंग कॉन्टेस्ट में भी विकेट निकालने की परंपरा को जारी रखें और इन्हें साथ मिलता है थिसारा परेरा का, जो कि चार मैचेस में छह विकेट अपने नाम कर चुके हैं। अब इन दो गेंदबाजों के अलावा जो लीडिंग विकेट टेकर है वो है कमरुल इस्लाम। चार मैचेस में आठ विकेट ले चुके हैं, लेकिन उतने ही रन्स भी देते जा रहे हैं। 10.7 की इकोनॉमी के साथ ये गेंदबाजी कर रहे हैं। तो दोस्तों ये तीन बॉलर्स टाइगर्स के लिए अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। अब रही बात बल्लेबाजी की, तो भाई यहां पर दोस्तों डीप लाइनअप मौजूद नजर आता है। आंद्रे फ्लेचर ने अच्छी बल्लेबाजी करी है, 144 के स्ट्राइक रेट के साथ 123 रन बनाए हैं और टॉप ऑर्डर में ही रोनी तालुकदार ने चार मैचेस में 101 रन बनाए हैं 123 के स्ट्राइक रेट से। तो टॉप ऑर्डर में ये दो बल्लेबाजों पर भरोसा किया जा सकता है। मिडिल ऑर्डर की जहां तक बात है तो वो दोस्तों संभालते हैं थिसारा परेरा। चार मैचेस में 57 रन ही बना पाए हैं, लेकिन 196 का स्ट्राइक रेट बना हुआ है इनका और इन्हें साथ मिलता है लोअर मिडिल ऑर्डर में यासिर खान का, जिन्होंने तीन मैचेस में बल्लेबाजी करी है, 76 रन बनाए हैं 124 के स्ट्राइक रेट से। तो अब दोस्तों अगर लाइनअप पर गौर करें तो सौम्य सरकार, मुशफिकुर रहीम और सीकुश प्रसन्ना जैसे बल्लेबाज भी मौजूद हैं जो कि टीम को डेप्थ प्रोवाइड करते हैं। लेकिन खुलना टाइगर्स Fortune Barishal के अगेंस्ट फ्लॉप रही थी, ये हमने लास्ट मैच में देखा था। तो क्या इस बार भी बारिशल्स टाइगर को मात देंगे? आइए नजर डाल लेते हैं टाइगर्स के ओपोनेंट बारिशल्स पर। भाई अगर बात है दोस्तों गेंदबाजी की तो बारिशल के पास एक प्लस पॉइंट है, they have in form bowlers. Jack Lintott तीन मैच में चार विकेट ले चुके हैं मात्र पांच की इकोनॉमी के साथ, और ऐसा ही हिसाब किताब रहता है मेहदी हसन राणा का, जिन्होंने टाइगर्स के अगेंस्ट लास्ट मैच में चार विकेट चटकाए थे 5.70 की इकोनॉमी से, और इन पर एक बार फिर ध्यान देना जरूरी होगा। भाई इन दोनों गेंदबाजों के अलावा दोस्तों शाकिब अल हसन की भूमिका बेहद अहम है एज एन ऑलराउंडर। पांच विकेट तो ये ले चुके हैं चार मैचेस में, और इनका साथ दिया है तजुर्बेकार मुजीबुर रहमान ने, जो कि टीम से जुड़े थे, टाइगर्स के अगेंस्ट दो विकेट भी अपने नाम करे थे। तो दोस्तों ये कुछ ऐसे गेंदबाज हैं जिन पर फॉर्च्यून बारिशल पूरी तरह से डिपेंड होगी अगेंस्ट टाइगर्स। जहां तक बात है बल्लेबाजी की, तो यहां पर दोस्तों इनकी गाड़ी पटरी से उतरती नजर आती है। क्रिस गेल लास्ट मैच में शानदार परफॉर्म करते दिखे थे, लेकिन कब तक ये देखना दिलचस्प होगा। हृदय ने लास्ट मैच में टाइगर्स के अगेंस्ट रन स्कोर किया था, लेकिन इस बार कितने कामयाब होते हैं उस पर सवाल है। प्लस नजमुल होसेन शंतो, इन्होंने भी मात्र एक मैच में रन स्कोर करे हैं। तो भैया बॉलर्स की तरह बल्लेबाजों पर डिपेंड होना थोड़ा सा यहां पर डाइसी सिचुएशन नजर आती है, और ऐसे में दोस्तों खुलना टाइगर्स के पास है मौका कि वो अपनी हार का बदला ले लें इस अपकमिंग कॉन्टेस्ट में। आपके हिसाब से दोस्तों कौन सी टीम जीतने वाली है? भाई अपने ओपिनियन हमसे जरूर शेयर करिएगा। आज के दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, जल्द हाजिर होंगे एक और एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए दोस्तों छोटे से स्टेप्स हैं, सब्सक्राइब करिए Cricket Line Guru चैनल को और बेल आइकन प्रेस करें, जिससे आपको मिलती रहे सभी मैचेस की ए टू जेड updates.